Hello everyone, good evening, welcome to this revision lecture. आज हम लिसनिंग स्किल्स पूरे रिवाइज करेंगे और जितने भी लोग ये लेक्चर देख रहे हो वो सभी लोग मेरे साथ बोलोगे, लाइव लेक्चर में बैठे हो ये अज्यूम करके, मतलब सारी चीजें यहीं पर बहुत अच्छे से रिवाइज हो जाएगी। चलो सबसे पहले मुझे बताओ, लिसनिंग और हियरिंग सिमिलर है क्या, या इसमें कोई डिफरेंस है? क्या लिसनिंग और हियरिंग अलग होता है? हियरिंग क्या होता है? दस सेकेंड्स आंखें बंद की थी ना, और क्या किया था? बस आवाजें सुनी थी, पर ध्यान था क्या? अटेंशन था क्या? नहीं था। फिर और दो एग्जाम्पल्स, वो हस्बैंड वाइफ में हस्बैंड का ध्यान था क्या, वाइफ क्या बोल रही है उसके ऊपर? नहीं था, वो तो बस मोबाइल में लगा था। फिर आप भी किसी के साथ शॉपिंग को गए थे, आपका भी ध्यान था क्या उनकी बातों पर? ध्यान कहाँ था? कौन आ रहा है कौन जा रहा है, इन्हीं सारी चीजों पर ध्यान था। मतलब आप लोग क्या कर रहे थे? आप लोग हियरिंग कर रहे थे। फिर लिसनिंग क्या होता है? लिसनिंग, हम सभी लोग क्या लिसनिंग करते हैं? लिसनिंग का मतलब क्या है? जो छोटा सा बेबी है वो तो हियरिंग करता है, फिर जो बड़े लोग हैं, जो हम लोग हैं, क्या हम लोग लिसनिंग करते हैं? नहीं, हम लोग भी कभी लिसनिंग करते हैं, कभी हियरिंग करते हैं। वो कैसे? क्योंकि लिसनिंग को क्या लगता है? लिसनिंग को अटेंशन लगता है, और अटेंशन किससे? साउंड और एक्शन को। तो हमारी पहली लिसनिंग की डेफिनेशन क्या थी? गिविंग अटेंशन टू साउंड और एक्शन। चलो रिपीट करो मेरे साथ, लिसनिंग की डेफिनेशन क्या है? Listen simply means giving attention to sound और एक्शन। चलो फिर मुझे बताओ, ये जो लिसनिंग है क्या वो फिजिकल एक्टिविटी है? फिजिकल एक्टिविटी तो है, आवाज आएगी ना। फिर जो हियरिंग है वो भी फिजिकल एक्टिविटी है। हाँ, वो भी फिजिकल एक्टिविटी है। पर फिर इसमें से मेंटल एक्टिविटी कौन सी है? मेंटल एक्टिविटी कौन सी होगी? दिमाग कहाँ लगाना पड़ेगा? लिसनिंग में लगाना पड़ेगा, हियरिंग में दिमाग लगाना पड़ेगा क्या? वो तो बेबी भी करता है, पर लिसनिंग में, लिसनिंग में दिमाग लगाना पड़ेगा, इसीलिए वो मेंटल एक्टिविटी होगी। इसमें से नेचुरली कौन सी होती है? ऑटोमेटिक होती है, कोई एफर्ट्स नहीं लगते, कोई पेशेंस नहीं लगते, कोई प्रैक्टिस नहीं लगती। कौन सी होती है इसमें से ये प्रोसेस? हियरिंग। हियरिंग को कोई प्रैक्टिस नहीं लगती, कोई पेशेंस नहीं लगते, कोई एफर्ट्स नहीं लगते। पर लिसनिंग को, लिसनिंग को ये सारी चीजें लगेगी, ऑटोमेटिक नहीं होगा क्योंकि ये एक मेंटल एक्टिविटी भी है, दिमाग लगाना पड़ेगा, है ना। फिर मुझे बताओ, जो नॉन वर्बल चीजें हैं वो आप कहाँ पर ऑब्जर्व करते हो, हियरिंग में या लिसनिंग में? लिसनिंग में ऑब्जर्व करोगे मतलब जो स्टोरी है उसकी तरफ ही नहीं, स्टोरी में क्या-क्या है, उसका तरीका क्या है, इन सारी चीजों को भी आप ऑब्जर्व करोगे। इन सारी चीजों में क्या-क्या आएगा? एक तो फेशियल एक्सप्रेशंस, बॉडी लैंग्वेज, ये सारी नॉन वर्बल चीजें हो गई, और लिसनिंग में आप नॉन वर्बल चीजों को भी ऑब्जर्व करते हो। फिर मुझे बताओ, अच्छा कम्युनिकेटर होने के लिए अच्छे स्पीकिंग स्किल्स इंपॉर्टेंट है या अच्छे लिसनिंग स्किल्स, कौन सी इंपॉर्टेंट है?
दोनों भी। इनफैक्ट अच्छा कम्युनिकेटर बनने के लिए 50% से ज्यादा ये लिसनिंग स्किल्स अच्छे होने चाहिए। अगर अच्छे से सुनोगे ही नहीं तो बात क्या करोगे, है ना। फिर लिसनिंग जो है वो स्पीकिंग पार्ट पर आएगा या रिसीविंग पार्ट पर आएगा? रिसीविंग पार्ट पर आएगा। ये एक एमसीक्यू है, ये आप याद रखोगे। उसके बाद जो लिसनिंग है वो पावरफुल, प्रोडक्टिव और पर्पसफुल है, है ना। और फिर मुझे बताओ इसमें से कौन सा ऐसा होगा जहाँ पे आपको एफर्ट्स लगेंगे, प्रैक्टिस लगेगी? ये तो रिपीट हो गया, पर ये याद रखना है। क्यों? क्योंकि ये एमसीक्यू आएगा। दो इंपॉर्टेंट चीजें याद कौन सी रखोगे? एक तो लिसनिंग में एफर्ट्स लगते हैं, प्रैक्टिस लगती है, पेशेंस लगते हैं। उसके बाद लिसनिंग ये मेंटल एक्टिविटी है, और हियरिंग क्या है? हियरिंग फिजिकल एक्टिविटी है, नेचुरली होती है, कोई एफर्ट्स नहीं लगते, ऑटोमेटिक होती है, है ना। ये चीज आप याद रखोगे, इस पर एक एमसीक्यू आ सकता है। उसके बाद हमने क्या देखा था? एक्टिव लिसनिंग क्या होता है? एक्टिव लिसनिंग मतलब फुल लिसनिंग, और फुल लिसनिंग मतलब मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था ना, फिजिकली तो यहाँ बैठोगे बट मेंटली गोवा में घूम रहे हो, कैसे चलेगा? तो फिजिकली भी, मेंटली भी, इमोशनली भी और साइकोलॉजिकली भी, मतलब फुल्ली एक्टिव होके सुनना है, फुल्ली इन्वॉल्व होके सुनना है। फिर हमने पढ़े थे purpose of listening. Purpose of listening के लिए भी आप वो एग्जाम्पल याद करो, शॉपिंग वाला, सारी चीजें याद हो जाएगी। हमने फ्लो फ्लो में पढ़ी थी। चलो बताओ मुझे, पहला पर्पस क्या था? पहला पर्पस, सबसे पहले आपने शॉप में जाके क्या किया? यहाँ वाई देख रहे थे, कौन आ रहा है कौन जा रहा है। मतलब पहला पर्पस क्या हो गया? कोई भी डिस्ट्रैक्शंस नहीं चाहिए, डिस्ट्रैक्शंस को निकाल दो, ये हो गया पहला पर्पस। फिर दूसरा क्या था? दूसरा व्यूज और आइडियाज को समझना है ना। फिर दूसरा क्या था? दूसरा था व्यूज और आइडियाज को समझना। इसका मतलब वो जो बोल रही थी ना कि मैं कैसे ड्रेप करूं, मैं डिजाइन कैसे करूं, इन सारी चीजों पर ध्यान देना, मतलब व्यूज और आइडियाज को समझना। फिर उसके बाद आपको वो क्वेश्चन याद है, एम आई लुकिंग फैट? फिर आपने आंसर कैसे किया? आपने आंसर कर दिया यस, और फिर क्या हो गया? फिर तो बवाल हो गया। तो ऐसे नहीं करना है, मतलब क्या करोगे? इवेल्युएट करोगे, क्रिटिकली असेस करोगे। फिर मुझे बताओ क्रिटिकली असेस कैसे करोगे? वर्बल, नॉन वर्बल, दोनों भी चीजें ऑब्जर्व करते हुए। नॉन वर्बल मतलब बहुत बार हो गया ये बताओ, फेशियल एक्सप्रेशंस, बॉडी लैंग्वेज। फिर दोनों भी चीजों को आपने ऑब्जर्व किया, उससे क्या होगा? उससे आपको इंटरेस्ट दिखाओगे आप, उसके बाद आप कंसंट्रेशन दिखाओगे, फोकस दिखाओगे, जो स्पीकर है उसको बहुत कंसंट्रेशन से सुनोगे। फिर उसके बाद क्या हुआ? स्पीकर एनकरेज हो जाएगा ना बात करने के लिए, स्पीकर को बहुत अच्छा लगेगा, ऐसे नहीं लगेगा कि मैं किससे बात कर रहा हूँ, उसे एनकरेजमेंट मिलेगी।
फिर सेकेंड लास्ट पॉइंट बताओ अभी कौन सा था? सेल्फिश नहीं बनना है, सेल्फलेसनेस अप्रोच, सेल्फिश नहीं बनना है, खुद की नहीं चलानी है, स्पीकर के बारे में भी सोचना है, सेल्फलेसनेस अप्रोच। और आखिरी वाला पॉइंट था दोनों के भी ओपिनियंस और दोनों के भी व्यूज को अच्छे से समझना है। एक बार रिपीट करोगे जल्दी जल्दी पर्पस बताओ मुझे। सबसे पहला पर्पस कौन सा था? सबसे पहला था कौन सा? डिस्ट्रैक्शंस नहीं चाहिए। फिर सेकंड व्यूज और आइडियाज को समझना। फिर उसके बाद क्रिटिकली असेस करना। असेस कैसे करोगे? वर्बल नॉन वर्बल दोनों भी चीजों को ऑब्जर्व करते हुए। फिर ऑब्जर्व करने के बाद क्या होगा? इंटरेस्ट, कंसंट्रेशन और फोकस से स्पीकर को सुनोगे और उस सुनने से क्या होगा? स्पीकर को एनकरेजमेंट मिलेगी। और सेकेंड लास्ट पॉइंट, सेल्फिश नहीं बनना है, सेल्फलेसनेस अप्रोच। और आखिरी वाला दोनों भी, दोनों के भी साइड के व्यूज को अच्छे से समझना। क्लियर? फिर हमने देखा था लिसनिंग और हियरिंग का डिफरेंस, वो क्या है? रिपीट हो गया, ये सारी चीजें हमने ऑलरेडी पढ़ ली, फिर भी एक बार बताओ, ये इंपॉर्टेंट है। हियरिंग मतलब फिजिकल एक्टिविटी है मैम, नेचुरल प्रोसेस है, ऑटोमेटिक होता है, कोई एफर्ट्स नहीं लगते। पर जो लिसनिंग है वो कैसा है? वो तो मैम बहुत एफर्ट्स लगते हैं, बहुत प्रैक्टिस लगती है, बहुत पेशेंस लगते हैं। तो जो लिसनिंग है वो मेंटल एक्टिविटी भी है, है ना। फिर उसके साथ साथ नॉन वर्बल चीजों को भी ऑब्जर्व करते हो, मतलब स्टोरी के साथ साथ बाकी भी चीजों को ध्यान रखते हो, बाकी भी चीजों को आप अच्छे से सुनते हो। फिर उसके बाद और एक पॉइंट आपने वो देख लिया था, फुल लिसनिंग वाला। फुल लिसनिंग मतलब वही सारी चीजें, मेंटल, फिजिकल, साइकोलॉजिकल और इमोशनल। फिर आखिरी टाइप्स ऑफ लिसनिंग हमने पढ़ा था लास्ट लेक्चर में। टाइप्स ऑफ लिसनिंग भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था। आप सारी चीजें याद करो अभी, चलो। पहला था डिस्क्रिमिनेटिव लिसनिंग, उसका मतलब एक वो सुना था ना सॉन्ग, कौन सा सॉन्ग था? स्पेनिश सॉन्ग था। कुछ समझा था क्या वो सॉन्ग? कुछ नहीं समझा था। कौन सा सॉन्ग सुनाया था मैम, कौन सा वो स्पेनिश सॉन्ग था? पर फिर भी आपने क्या किया, समझने की कोशिश की। कैसे? एक्सेंट समझने की कोशिश की। फिर इतना तो पता चला जो स्पीकर है वो हैप्पी है, वो सैड नहीं है, वो एंग्री नहीं है, है ना। ये सारी चीजें कैसे समझी? एक्सेंट से समझी। मतलब यहाँ पे लैंग्वेज का पता होता है क्या? नहीं पता होता है। वर्ड्स का पता होता है क्या? नहीं पता होता है। बट फिर भी आप समझने की कोशिश करते हो। मतलब ये हो गया डिस्क्रिमिनेटिव लिसनिंग। इंपॉर्टेंट सेंटेंस कौन सा है यहाँ पर? डिफरेंसेस ऑफ साउंड्स को समझना, ये एक चीज याद रखोगे। फिर हमने पढ़ा था कॉम्प्रहेंसिव लिसनिंग। कॉम्प्रहेंसिव लिसनिंग मतलब डिस्क्रिमिनेटिव का नेक्स्ट पार्ट, वो आगे जाएगा। आगे जाएगा मतलब क्या होगा बताओ, क्या होगा आगे जाएगा मतलब? लैंग्वेज को भी समझोगे ना, वर्ड्स को भी समझोगे।
लैंग्वेज में क्या क्या देखोगे? वर्ड्स देखेंगे, फिर ग्रामर देखेंगे, वोकेबलरी देखेंगे, सेंटेंस कंस्ट्रक्शन देखेंगे। बेसिकली जो आप अभी कर रहे हो, आपको लैंग्वेज समझ में आ रही है, वर्ड्स समझ में आ रहा है, मतलब आप लोग क्या कर रहे हो? आप लोग कॉम्प्रहेंसिव लिसनिंग कर रहे हो। फिर इसको और तीन नाम थे, याद है वो कौन से तीन नाम थे? आपने कैसे याद रखा था, मैंने कैसे याद करने बोला था? यहाँ पे मैं क्या दे रही हूँ आप लोगों को? इंफॉर्मेशन दे रही हूँ। फिर ये हो गया इंफॉर्मेटिव लिसनिंग। इंफॉर्मेशन में क्या है? कंटेंट है, तो हो गया कंटेंट लिसनिंग। फिर कंटेंट लिसनिंग के बाद आप लोग अभी क्या कर रहे हो? फुल लिसनिंग कर रहे हो, फिर ये हो गया फुल लिसनिंग। वापस बोलोगे नाम? चलो बताओ मुझे नाम कौन से थे? पहला था कॉम्प्रहेंसिव, फिर था फुल लिसनिंग, इंफॉर्मेटिव लिसनिंग और कंटेंट लिसनिंग। चारों भी नाम याद रखो। फिर हमने पढ़ा था क्रिटिकल लिसनिंग। क्रिटिकल लिसनिंग क्या है? क्रिटिकल लिसनिंग के लिए हमने एक मूवी का सीन देखा था। कौन सी मूवी का? गजनी का सीन देखा था ना। वहां पे क्या हो रहा था? वहां पे वो याद है क्या, जो कल्पना है वो बनी बनाई स्टोरी बता रही थी, और किसको बता रही थी? संजय सिंघानिया को ही बता रही थी, कोई स्टोरी सुना रही थी संजय सिंघानिया को, है ना। और वहां पे उसने क्या किया? जज किया, जज किया, इवेल्युएट किया और उसके बाद कुछ ओपिनियन फॉर्म किया। ओपिनियन फॉर्म कैसे किया था? कैसी बच्ची है, इनोसेंट है, बचपनी हरकतें कर रही है, है ना, ये सारा ओपिनियन फॉर्म किया था। तो क्रिटिकल लिसनिंग में हम लोग क्या करते हैं? हम लोग जज करते हैं, इवेल्युएट करते हैं और उसके बाद कुछ ओपिनियन फॉर्म करते हैं। ये हो गया क्रिटिकल लिसनिंग। और एक पॉइंट यहाँ पर मैंने आपको याद करने बोला था, बताओ कौन सा था वो? Real time cognitive effort. साथ साथ में आप लोग बोलो, रिवाइज आपको करना है। फिर बायस लिसनिंग। बायस लिसनिंग का मतलब वो आपका फ्रेंड जो हमेशा बस काम के लिए ही फोन करता है, ऐसे तो कभी नहीं फोन करता है, पर काम होगा तो पक्का फोन करेगा। और फिर आप लोग क्या करते हो? आप तो सुनते ही नहीं हो, यहाँ वहां की बातें करेगा तो आप लोग सुनोगे क्या? बिल्कुल भी नहीं सुनेंगे, ध्यान ही नहीं जाएगा, है ना। तो आपको जितना सुनना है आप लोग उतना ही सुनते हो। ये कौन सा लिसनिंग हो गया? ये हो गया बायस लिसनिंग। बायस लिसनिंग में आप उतना ही सुनते हो जितना आपको सुनना है, what they want to hear. ये सेंटेंस यहाँ पे याद रखोगे। बायस लिसनिंग का एग्जाम्पल कौन सा था? आपका जो फ्रेंड जो बस काम के लिए ही फोन करता है। मैंने जो भी आपको एग्जाम्पल्स दिए या आपको जो वीडियोस दिखाए वो याद करोगे, मीनिंग क्लियर हो जाएगा। एग्जाम में भी आपको वही याद आएगा एमसीक्यू सॉल्व करते वक्त। हाँ, बायस लिसनिंग है ये, मैम ने यही एग्जाम्पल दिया था, तो इसी तरीके से आप पढ़ोगे। इवेल्युएट लिसनिंग देखो, अभी इवेल्युएट लिसनिंग का मतलब ये हम पढ़ चुके हैं ना, कहाँ पे हम जज करते हैं, इवेल्युएट करते हैं, उसके बाद कोई ओपिनियन फॉर्म करते हैं, कहाँ पे ये सारी चीजें होती है। गजनी वाला वीडियो, वहां पे वो जज कर रहा था, इवेल्युएट कर रहा था, ओपिनियन फॉर्म कर रहा था। गजनी वाला वीडियो मैंने कब दिखाया था?
क्रिटिकल लिसनिंग में। तो क्रिटिकल लिसनिंग मतलब ही हो गया इवैल्यूएट लिसनिंग। इसके और दो नाम है, दो नाम बताओ कौन से है? एक तो हो गया क्रिटिकल, फिर दूसरा हो गया इवैल्यूएट, और दो नाम जज कर रहे हो ना तो हो गया जजमेंटल, और एक इंटरप्रेटिव, याद रह जाएगा। बताओ, इवैल्यूएट, क्रिटिकल, जजमेंटल और इवैल्यूएट। क्रिटिकल, जजमेंटल और इंटरप्रेटिव, ये सारी चीजों में आप लोग क्या करते हो? आप जज करते हो, इवैल्यूएट करते हो और कोई ओपिनियन फॉर्म करते हो। वैसे जज क्या करोगे? जज करेंगे कि कहीं वो पर्सन को चेंज करने की कोशिश तो नहीं कर रहा है, या कहीं वो हमारे ओपिनियन, हमारी वैल्यूज, हमारे बिलीफ्स, इसको तो अफेक्ट नहीं कर रहा है। ये सारी चीजें आप जज करोगे। फिर आता है अप्रिशिएट लिसनिंग। अप्रिशिएटिव लिसनिंग में आपने क्या किया था? मैंने आपको एक वीडियो दिखाया था, याद है कौन सा वीडियो? वो म्यूजिकल वीडियो, और वो देख के आपको कैसा लगा? मस्त लगा, आपने अप्रिशिएट किया। तो वैसे ही जब हम अच्छी पोएट्री सुनते हैं या अच्छे कम्युनिकेटर को सुनते हैं, अच्छे किसी लीडर को सुनते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं? अप्रिशिएट करते हैं। तो यही हो गया अप्रिशिएट लिसनिंग। फिर हमने देखा था सिंपैथेटिक और एम्पैथेटिक। सिंपैथी क्या होती है? आपका वो फ्रेंड जिसका ब्रेकअप हो गया, गुड फ्रेंड था वो, पर बहुत अच्छा फ्रेंड नहीं था, उसका ब्रेकअप हो गया, आपको थोड़ा सा बुरा लगा, फिर आपने क्या बोला? अरे यार ठीक है, तू फिक्र ना कर, सब ठीक हो जाएगा, चिल, है ना, फिक्र ना कर, हो जाएगा सब कुछ ठीक। पर अभी आपका बेस्ट फ्रेंड था, उसका ब्रेकअप हो गया, फिर तो बहुत बुरा लगा। जितना वो बुरा फील कर रहा था उतना ही बुरा हम भी बुरा फील कर रहे थे, उतना ही ज्यादा बुरा हमको लग रहा था। क्यों? क्योंकि बेस्ट फ्रेंड था ना। फिर यहाँ पे आप बियॉन्ड सिंपैथी गए, यहाँ पे आपने एम्पैथी दी। फिर सिंपैथी में क्या केयर कंसर्न होता है? क्या केयर होती है, कंसर्न होता है? होता है ना, क्यों नहीं? सिंपैथी में भी तो होगा, पर एम्पैथी में क्या होगा? एक क्लोज कनेक्शन होगा, वो बियॉन्ड सिंपैथी होगा। एम्पैथेटिक में आप दो ही चीजें याद रखोगे, गो बियॉन्ड सिंपैथी और क्लोज अटेंशन, वो होता है एम्पैथेटिक लिसनिंग। फिर हमने थेराप्यूटिक लिसनिंग पढ़ा था। थेराप्यूटिक लिसनिंग याद है? थेराप्यूटिक लिसनिंग के लिए भी हमने एक मूवी का सीन देखा था, कौन सा था वो? जब वी मेट वाला। वहां पे भी तो ब्रेकअप हुआ था, पर वहां पे ब्रेकअप होने के बाद क्या उसने एम्पैथी दी थी? हाँ, एम्पैथी तो दी थी, पर एम्पैथी के बियॉन्ड जाके उसने क्या किया? कुछ सॉल्यूशन देने की कोशिश की ना। और क्या सॉल्यूशन वो जब वी मेट के सीन में? अरे फोटोज डला दो या फोन करो, ये सारे सॉल्यूशन दिए थे। वैसे उसने वो सॉल्यूशन क्यों दिए थे? वो बाहर निकालना चाहता था, है ना मैम, वो उस सैड फीलिंग से उस पर्सन को बाहर निकालना चाहता था, क्योंकि वो यहाँ पे बहुत ज्यादा बुरा फील कर रहा था। वो चाह रहा था कि कुछ चेंज आए। तो इसमें थेराप्यूटिक में क्या होता है?
आप एम्पैथी तो दिखाते हो, पर आप ऊपर से सॉल्यूशन देने की भी कोशिश करते हो, कुछ वे ढूँढने की कोशिश करते हो, कुछ बदलाव लाने की, कुछ चेंज लाने की कोशिश करते हो। थेरापिस्ट होते हैं, वो कैसे करते हैं? अगर आप कुछ दिक्कत बताओगे तो वो अलग अलग काउंसलिंग सेशंस आपके लिए अरेंज करेंगे। तो मैम, जो थेरापिस्ट होते हैं वही थेराप्यूटिक लिसनिंग करते हैं क्या? आपको याद है ना, मैंने बताया था आपकी मॉम भी तो काफी सारे प्रॉब्लम्स आपके सॉल्व करती है, फ्रेंड्स भी तो करते हैं, तो फैमिली मेंबर्स और फ्रेंड्स दोनों भी थेराप्यूटिक लिसनिंग ही करते हैं। फिर डायलॉगिक लिसनिंग क्या है? डायलॉगिक लिसनिंग आइडियाज और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होना, यही तो है डायलॉगिक लिसनिंग। और एक पॉइंट यहाँ पर कौन सा था? स्पीकर के बारे में समझना और स्पीकर कैसे सोचता है, उसकी थिंकिंग प्रोसेस क्या है, इन चीजों को भी ऑब्जर्व करना। फिर हमने देखा था रिलेशनशिप लिसनिंग। रिलेशनशिप लिसनिंग क्या था? ये रिलेशनशिप लिसनिंग पता है, किया हुआ है या किसी को सुना है, है ना? मैंने तो सुना है। क्या करते हैं वो लोग? बहुत बोरिंग बातें करते हैं, बहुत बकवास बातें करते हैं, फिर भी उन्हें इंटरेस्टिंग लगती है। कितनी बकवास बातें, कितनी बोरिंग बातें, घंटों भर वो बातें करते हैं। और किसी और से वही चीजें बात करेंगे तो, वही बातें करेंगे तो फिर बोरिंग लग जाएगी। यही हो गया रिलेशनशिप लिसनिंग। चलो मुझे एक बताओ, रिलेशनशिप लिसनिंग क्या सिर्फ रिलेशनशिप में होता है? नहीं, सेल्स का एग्जाम्पल लिया था ना हमने। अगर आप बिजनेस में भी रिलेशनशिप लिसनिंग करोगे तो कस्टमर क्या करेगा? उसको आप पर थोड़ा ट्रस्ट लगेगा, वो आपको पसंद करेगा, पसंद बिजनेस प्रोस्पेक्टिव से सिर्फ, है ना? तो वो जो बिजनेस है वो स्मूथली हो जाएगा। फिर हमने पढ़ा था सिलेक्टिव लिसनिंग। सिलेक्टिव लिसनिंग भी हम लोग पढ़ चुके हैं। बताओ सिलेक्टिव लिसनिंग क्या है? आपका वो फ्रेंड जो हमेशा काम के लिए फोन करता है और फिर आप कितना सुनते हो? जितना आपको सुनना है उतना ही सुनते हो, बाकी बातें सुनते ही नहीं हो। मतलब जितना सुनना है उतना ही सुनते हो, मतलब क्या करते हो? सिलेक्टिव सुनते हो। यही हो गया ना सिलेक्टिव लिसनिंग। और आखिरी वाला हमने पढ़ा था active and effective listening. Active and effective listening क्या है? जो आप लोग कर रहे हो, आप लोग कैसे एक्टिवली लिसनिंग कर रहे हो, और एक्टिव मतलब फुल्ली, फुल्ली मतलब फिजिकली, मेंटली, इमोशनली, साइकोलॉजिकली। फिर जो एक्टिव लिसनिंग होता है, क्या वो इफेक्टिव भी होता है? हाँ, इफेक्टिव तो होगा। फिर इफेक्टिव लिसनिंग जो होगा वो एक्टिव भी होगा क्या? हाँ, वो एक्टिव लिसनिंग भी होगा। मतलब ये दोनों चीजें अलग नहीं कर सकते। फिर स्पीकर के लिए वो जो लिसनर्स है वो थोड़े सेंसिटिव होते हैं, उन्हें कदर होती है स्पीकर की, मतलब आप जैसे लोग, तो आप लोग कैसे हो? एक्टिव लिसनर्स हो। ये हो गए हमारे सारे लिसनिंग के टाइप्स।
सारे टाइप्स बहुत अच्छे से रिवाइज हो गए और इतनी बार रिवाइज हो गए कि आपको अभी कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। एमसीक्यू आप यूं ही सॉल्व कर लोगे, है ना। कितने टाइप्स थे टोटल लिसनिंग के? थर्टीन टाइप्स थे। अब टाइप्स ऑफ लिसनर्स रिवाइज करेंगे। सबसे पहला लिसनर का टाइप तो आप ही लोगों का है, एक्टिव लिसनर्स। आप कैसे हो? एक्टिव लिसनिंग करते हो। एक्टिव लिसनर्स का मैम हमें मतलब पता है, फुल्ली लिसनिंग करते हैं वो लोग। वो लोग फिजिकली भी रहते हैं, मेंटली भी रहते हैं, इमोशनली भी रहते हैं, साइकोलॉजिकली भी रहते हैं, हमें सब पता है। पर और एक एक्स्ट्रा चीज याद करो, अगर ये लाइव क्लास होता था तो, तो फिर मैं आपको पूछती थी, आप लोगों को समझा क्या, आप लोग क्या करते थे? हेड नॉड करते थे, या फिर मैं आपको पूछती थी चलो कुछ डाउट्स हैं तो आप लोग डाउट्स पूछते थे, क्वेश्चंस पूछते थे या कुछ क्लैरिफिकेशंस पूछते थे, है ना। मतलब आप बहुत अच्छे से सुनते थे तभी तो डाउट्स पूछते थे, क्वेश्चंस पूछते थे। आप अभी भी मुझे मैसेजेस में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हो, इसी का मतलब आप लोग क्या करते हो, आप लोग पूरा फुल्ली लिसनिंग करते हो, एक्टिवली लिसनिंग करते हो। तो आप जैसे जो लिसनर्स हैं वो एक्टिव लिसनर्स होते हैं। वापस मुझे जल्दी जल्दी बताओ, एक्टिव लिसनर्स कौन होते हैं? एक्टिव लिसनर्स फुल्ली लिसनिंग करते हैं और उसके बाद मैम वो क्लैरिफिकेशंस भी पूछते हैं, क्वेश्चंस भी पूछते हैं, डाउट्स भी पूछते हैं, वो हेड नॉड करते हैं, सारी चीजें वो लोग करते हैं। उसके बाद ना वो स्पीकर के लिए बहुत सेंसिटिव भी होते हैं, स्पीकर से उनको फर्क पड़ता है और दोनों भी, दोनों, दोनों लिसनर्स के लिए भी और स्पीकर के लिए भी ये विन विन सिचुएशन होगी। कैसे? स्पीकर को तो अच्छा लगेगा, इतनी सारी चीजें अगर एक्टिवली सुनी जा रही है तो स्पीकर को तो अच्छा लगेगा और लिसनर्स को भी अच्छा लगेगा, उनको सारी चीजें समझ रही है, है ना। तो ये दोनों के लिए भी विन विन सिचुएशन हो जाएगी। ये हो जाते हैं एक्टिव लिसनर्स। फिर हमने पढ़ा था पैसिव लिसनर्स। पैसिव लिसनर्स कौन थे? याद करो, पैसिव लिसनर्स के लिए कैसे याद करना है? एक्टिव लिसनर्स के कंप्लीट अपोजिट। कंप्लीट अपोजिट मतलब क्या होगा? वो ना क्वेश्चंस पूछेंगे, वो ना हेड नॉड करेंगे, ना वो कोई क्लैरिफिकेशन पूछेंगे, ना वो कोई रिस्पॉन्स देंगे, मतलब पूरे अपोजिट। पर पैसिव लिसनर्स ये लोग लिसनिंग करते हैं क्या? नहीं, वो तो बस हियरिंग करते हैं। एक तो वो लोग पार्शियल लिसनिंग करते हैं, पहली बात, पहला पॉइंट, पार्शियल लिसनिंग करते हैं। और पार्शियल लिसनिंग करने की वजह से इनको कोई डाउट्स नहीं आते, कोई क्वेश्चंस नहीं आते, कोई क्लैरिफिकेशन ये लोग नहीं पूछते हैं। बेसिकली वो लोग बस हियरिंग करते हैं। याद आ गया? फिर हमने पढ़ा था नॉन लिसनर्स। नॉन लिसनर्स के लिए मैंने आपको एक वीडियो दिखाया था, याद आया? वो क्या कर रहा था उस वीडियो में? वो जो एक बंदा था वो क्या कर रहा था? मैम वो सुन ही नहीं रहा था, बिल्कुल भी नहीं सुन रहा था, बट फिर भी वो फेक प्रिटेंड कर रहा था। वो बीच में ही बोल रहा था I know, I understand, है ना। तो ये जो नॉन लिसनर्स होते हैं वो बिल्कुल भी सुनते नहीं है, उनको इंटरेस्ट ही नहीं होता है और इसीलिए स्पीकर के लिए भी वो एकदम इनसेंसिटिव होते हैं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। पर मुझे इसमें एक चीज बताओ अभी, पैसिव लिसनर्स और नॉन लिसनर्स इनमें फर्क है क्या, या इनमें क्या फर्क है? फर्क तो होगा, अलग अलग दिया है ना, क्या फर्क है?
पैसिव लिसनर्स जो है वो पार्शियली लिसनिंग करते हैं और पार्शियल लिसनिंग करने की वजह से ना वो क्वेश्चंस पूछ पाते हैं, ना क्लैरिफिकेशन, ना डाउट्स, वो लोग हियरिंग करते हैं। पर ये जो नॉन लिसनर्स है वो लोग सुनते ही नहीं है, they do not listen at all, बिल्कुल भी नहीं सुनेंगे। और इसीलिए वो लोग क्या करेंगे, बस फेक प्रिटेंड करेंगे कि हाँ हम सुन रहे हैं, I understand, I know. Speaker को समझेगा क्या फेक प्रिटेंड करेंगे तो? समझेगा ना, तुरंत समझेगा। एक तो वो बीच में से ही सेंटेंस कंप्लीट होने से पहले ही I know बोल देंगे, या फिर ब्लैंक स्टेयर करते रहेंगे, नर्वस रहेंगे, ये सारी चीजें रहेगी। फिर हमने पढ़ा था मार्जिनल लिसनर्स। मार्जिनल लिसनर्स के लिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था ऑफिस वाला। वो ऑफिस का एम्प्लॉय याद है, वो मीटिंग में क्या कर रहा था, दो घंटे वो मीटिंग चली ना और बहुत सारी टेक्निकल बातें चली, बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड बातें चली, पर ये जो एम्प्लॉय था उसे तो बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था टेक्निकल बातों में, ना उस कॉम्प्लिकेटेड बातों में। पर बॉस तो पूछेगा, बॉस क्या पूछेगा, अरे क्या हुआ मीटिंग में। इसीलिए उसने क्या किया, बस कंक्लूजन क्या है जानने की कोशिश की। तो यही होता है मार्जिनल लिसनर्स। मार्जिनल लिसनर्स पहले तो बहुत इम्पेशेंट होते हैं, फिर उसके बाद उन लोगों को इंटरेस्ट किसमें होता है, बस कंक्लूजन में। पूरी कॉम्प्लिकेटेड बातें समझने में इनका कोई इंटरेस्ट नहीं होता है, ये लोग उतना समझ ही नहीं पाते, उतना सुन ही नहीं पाते, इनको बस कंक्लूजन चाहिए कि अरे एंड क्या हुआ। ऑफिस का एग्जाम्पल याद रखोगे, ऑफिस का एम्प्लॉय मतलब मार्जिनल लिसनर्स। और फिर इवैल्यूएटिव लिसनर, इवैल्यूएटिव लिसनर्स तो आप नाम से समझ गए रहोगे, कौन थे इवैल्यूएटिव लिसनर्स? मैम वो जज करेंगे, वो इवैल्यूएट करेंगे और वो इतना इवैल्यूएट करते रहेंगे कि वो बाकी चीजें ऑब्जर्व ही नहीं करेंगे। कौन सी चीजें? नॉन वर्बल चीजें वो लोग ऑब्जर्व ही नहीं करेंगे, जैसे फेशियल एक्सप्रेशंस, बॉडी लैंग्वेज, इन चीजों को तो वो ऑब्जर्व ही नहीं करेंगे क्योंकि वो इवैल्यूएट ही करते रहेंगे, वो जज ही करते रहेंगे। फिर वो सेंसिटिव रहेंगे क्या स्पीकर के लिए? नहीं रहेंगे। कैसे सेंसिटिव रहेंगे? उनको कुछ पड़ी ही नहीं है, इतना जज कर रहे हैं वो लोग, तो सेंसिटिव कहाँ से रहेंगे, है ना। ये हो गया इवैल्यूएटिव लिसनर्स। सारे लिसनर्स आपको क्लियर हो गए और रिवाइज हो गए वापस। बताओ मुझे, पहला हमने कौन सा देखा? आप जैसा एक्टिव लिसनर्स। फिर हमने कौन सा देखा? पैसिव। पैसिव मतलब कंप्लीट अपोजिट टू एक्टिव। ये लोग क्या करते हैं? पार्शियली लिसनिंग करते हैं, कोई क्वेश्चंस नहीं पूछते और ऊपर से ये लोग बस हियरिंग करते हैं। फिर हमने पढ़ा था नॉन लिसनर्स। नॉन लिसनर्स वो वीडियो याद करोगे, और वो वीडियो में क्या कर रहा था? बिल्कुल भी नहीं सुन रहा था, बस फेक प्रिटेंड कर रहा था, I know, I understand, सब कुछ बस फेक प्रिटेंड कर रहा था। और उसके बाद हमने मार्जिनल लिसनर्स पढ़ा था। मार्जिनल लिसनर के लिए ऑफिस का एम्प्लॉय का एग्जाम्पल, और वो एम्प्लॉय टेक्निकल बातों में उसे इंटरेस्ट ही नहीं है, उसे बस कंक्लूजन चाहिए, एकदम इम्पेशेंट है वो। और फिर हमने पढ़ा था इवैल्यूएटिव लिसनर्स। इवैल्यूएटिव लिसनर्स मतलब जज करने में लगे रहे हैं, है ना, बस जज ही कर रहे हैं, बाकी चीजों ऑब्जर्व ही नहीं कर रहे। यहाँ पे एक हमने वर्ड देखा था पैरालिंग्विस्टिक, वॉइस टोन और वॉइस स्पीच को भी ये लोग ऑब्जर्व नहीं करते, नॉन वर्बल चीजों को भी ये लोग ऑब्जर्व नहीं करते।
चलो अभी आएंगे characteristics of active listener. Easy है ना? अरे एक्टिव लिसनर तो आप ही हो, आपके कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। आप लोग फुल्ली लिसनिंग करोगे और फुल्ली मतलब मैम हो गया, याद हो गया। फिर उसके बाद आप एकदम अच्छे से स्पीकर को ऑब्जर्व करोगे, नॉन वर्बल चीज़ों को भी ध्यान से देखोगे, बस स्टोरी की तरफ ध्यान नहीं दोगे, स्टोरी का तरीका भी देखोगे। और उसके बाद और एक पॉइंट, आप स्पीकर के लिए सेंसिटिव रहोगे। ये हुए हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स। उसके बाद हम पढ़ेंगे barriers, barriers to active listeners. Active listeners को बैरियर्स कैसे? वो तो बहुत अच्छे से सुनते हैं, फुल्ली लिसनिंग करते हैं। आप लोग भी एक्टिव लिसनिंग करते हो, फुल्ली लिसनिंग करते हो, पर हमेशा अच्छे से लिसनिंग कर पाओगे क्या? हमेशा एक्टिवली लिसनिंग कर पाओगे? कभी-कभी बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस रहेंगे, बहुत सारी चीजें रहेगी, तो यही सब बैरियर्स बन जाएंगे। चलो बैरियर्स पढ़ेंगे एक एक। सबसे पहला था हमारा इनएडिक्वेट लैंग्वेज बेस। रिवाइज करेंगे हम, ये ऑलरेडी सारी चीजें पढ़ चुके हैं। लैंग्वेज नहीं पता है, मैंने अभी फ्रेंच में बताना स्टार्ट किया, मैंने आपको जर्मन में पढ़ाना स्टार्ट किया, कुछ नहीं समझेगा मैम, लैंग्वेज ही नहीं पता है, कहाँ से समझेंगे? तो ये हो गया इनएडिक्वेट लैंग्वेज बेस। उसके बाद पार्शियल लिसनिंग। पार्शियल लिसनिंग मतलब चलो मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ, पर आपने क्या किया, बीच में से ही फोन उठा लिया, बीच में से ही आपका कुछ इंपॉर्टेंट मैसेज था, आपने रिप्लाई करना स्टार्ट किया, और फिर मैंने जो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताई आपने वो मिस कर दी। कुछ ऐसे मिनट्स में मैंने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था और वही एमसीक्यू आ गया, फिर क्या हुआ, वो बैरियर बन गया ना वो मैसेज आपके लिए। तो ये हो जाता है सेकेंड बैरियर, पार्शियल लिसनिंग। फिर उसके बाद डिसइंटरेस्टेडनेस। अभी मैं पढ़ा रही हूँ, आपको बहुत इंटरेस्ट है, आप अच्छे से सुन रहे हो, पर चलो मैं आज ना प्रवचन देना स्टार्ट करती हूँ। मैं आज आपको बताती हूँ अच्छा इंसान कौन होता है, अच्छे इंसान की आदतें कैसी होती है। नहीं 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 सुनेंगे, ध्यान दोगे क्या? नहीं दोगे। क्यों नहीं दोगे? क्योंकि आप एकदम डिसइंटरेस्टेड हो, आप लोगों को कुछ इंटरेस्ट ही नहीं है, तो ये भी एक बैरियर बन जाएगा। उसके बाद प्री जजिंग द स्पीकर। जज कौन सी चीजों पर करते हैं हम स्पीकर को? बहुत सारी चीजों पर, एक तो लेवल पर भी, जैसे सीईओ बात करेगा तो बहुत सारे लोग ध्यान देंगे, बट कोई नॉर्मल सा एम्प्लॉय बात करेगा तो हो सकता है इतना ध्यान ना दे। या फिर कई बार ड्रेसिंग सेंस के ऊपर, बाहर की बाकी चीजों के ऊपर भी बहुत बार जज किया जाता है, है ना, तो ये भी एक बैरियर बन जाता है। उसके बाद निगेटिविटी टूवर्ड्स द स्पीकर। यहाँ पे कौन सा एग्जाम्पल लिया था हमने? आपके ग्रुप में कोई नया लड़का आया या चलो कोई नई लड़की आई और फिर वो बात करने लगी, पर आपको अचानक से याद आया कि अरे इस लड़के को, इस लड़के को मैंने पहले देखा था और तब मैंने स्माइल की थी और उसने स्माइल बैक भी नहीं की, क्या एटीट्यूड है। मतलब ग्रुप में वो जब बात करने लगे आपका ध्यान ही नहीं था, क्योंकि आपके दिल में पहले से निगेटिविटी भरी थी। आपको याद आ गया कि मुझे तो स्माइल बैक भी नहीं किया था, मेरी तरफ देख के तो मुझे इग्नोर कर दिया था, तो ये निगेटिविटी भी फिर बैरियर बन जाती है। और फिर हमने देखा डिफिडेंस। डिफिडेंस क्या था?
एक होता है कॉन्फिडेंस, दूसरा होता है डिफिडेंस। डिफिडेंस मतलब खुद की कैपेबिलिटीज पे डाउट करना, सेल्फ डाउट करना, ये होता है ना। सेल्फ डाउट करते हो कई बार, अगर किसी कॉन्फ्रेंस में गया कोई और उसे ऐसे लगा कि यार ये सारी चीज़ें तो मुझे नहीं समझेगी, मेरे लेवल के बाहर है ये चीज़ें, तो ये डिफिडेंस हो जाएगा। और फिर हमने देखा था ओवर एंथुजियाज्म, इंटॉलरेंस। कुछ लोग ऐसे होते हैं ओवर एक्साइटेड, स्पीकर की बात खत्म नहीं होगी पर इनके क्वेश्चंस रेडी हो जाएंगे, या स्पीकर की बात खत्म नहीं होगी ये खुद ही खत्म कर देंगे, आगे की चीजें ये खुद ही बोल देंगे, ऐसे लोग होते हैं ना, तो ये भी एक बैरियर बन जाता है। और फिर आखिरी हमने देखा था डीप रूटेड बिलीफ। नानी दादी की बातें याद आ गई? नानी दादी क्या कहती है, आज का दिन अच्छा नहीं है, आज बाहर मत जाओ, अरे ये चीज गिर गई, अब शकुन हो गया। ये सारी चीजें उनके डीपली रूटेड बिलीफ है। इन्होंने क्या एग्जाम्पल लिया था, अरेंज मैरिज, लव मैरिज। जो फैमिलीज होती है वो लोग क्या करते हैं, अगर वो अरेंज मैरिज पे बिलीव करेंगे तो वो लव मैरिज के बारे में कोई उन्हें बताएगा तो भी बिल्कुल भी लिसनिंग नहीं करेंगे, क्योंकि उनका वो डीपली रूटेड बिलीफ है, है ना। ये हो गए हमारे सारे बैरियर्स। चलो हमने स्टोरी वे में इसे याद किया था ना, एक्टिव लिसनिंग के बैरियर्स को। एक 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 बताओ, एक्टिव लिसनर्स के क्या क्या बैरियर्स हैं। पहला स्टोरी में क्या था, आप ही, आपकी स्टोरी है, आपको लैंग्वेज नहीं पता इसलिए वो इनएडिक्वेट लैंग्वेज हो गई तो बैरियर बन गया। उसके बाद लैंग्वेज नहीं पता थी तो मैम हम पूरा सुन ही नहीं पाए, हम बहुत आधी अधूरी चीजें सुने, पार्शियल लिसनिंग हो गया इसलिए हमारा। पार्शियल लिसनिंग के बाद फिर हम डिसइंटरेस्टेड हो गए, आधी चीजें सुन रहे थे ना, कहाँ से पूरी सुनेंगे, इसलिए हमें कुछ इंटरेस्ट ही नहीं आया, हम लोग डिसइंटरेस्टेड हो गए। डिसइंटरेस्टेड होने के बाद हमें खुद पे ही डाउट होने लगा, हम सेल्फ कैपेबिलिटीज पे डाउट करने लगे कि हमें कैसी नहीं आती है ये लैंग्वेज, तो डिफिडेंस। फिर क्या हुआ, आपने जज करना स्टार्ट किया स्पीकर को कि ये स्पीकर हमारी लैंग्वेज में क्यों नहीं बात कर सकता है, आपने जज किया तो फिर स्पीकर को जज किया, ये एक बैरियर बन गया। फिर आप स्पीकर के टूवर्ड्स बहुत निगेटिव हो गए, फिर निगेटिविटी के बाद और भी ये बैरियर बन गया, आप सुन ही नहीं पाए उनको। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद चलो स्पीकर ने सोचा कि चलो ठीक है मैं इनकी लैंग्वेज में बात करता हूँ, ठीक है मैं आपको जो समझ रही है ना उस लैंग्वेज में बात करता हूँ। फिर आप ओवर एक्साइटेड हो गए, ओवर एंथुजियाज्म एंड इंटॉलरेंस, और उसके बाद जो आपके बिलीफ थे वो आपने वापस ला लिए। स्टोरी का फ्लो याद रखोगे, चलो वापस बताओ। पहला था इनएडिक्वेट लैंग्वेज, फिर आपने पार्शियल लिसनिंग किया, आप डिसइंटरेस्टेड हो गए, डिसइंटरेस्टेड होने के बाद आपने सेल्फ डाउट किया, सेल्फ डाउट करने के बाद आपने जज किया, जज करने के बाद आप निगेटिव हो गए। फिर स्पीकर ने सोचा चलो ठीक है यार इनकी लैंग्वेज में बात करता हूँ, ओवर एक्साइटेड हो गए, और ओवर एक्साइटेड होने के बाद आपके जो बिलीफ है वो आपने वापस लाए।
ये हमने सारे पढ़ लिए बैरियर्स। उसके बाद क्या है? उसके बाद है principles of effective listening. Principles of effective listening मतलब सारा स्कूल का ज्ञान हमने पढ़ा था ये, जितनी भी स्कूल में ज्ञान वाली बातें आपको बताई गई है ना, वो सारी। जैसे पहला है स्टॉप टॉकिंग। स्कूल में टीचर बताती है बात मत करो, बात करोगे तो आपका वो क्लास वाला हेड क्या बताता था, जो क्लास का हेड होता था, मैं बोर्ड पे नाम लिख दूंगा, है ना, स्टॉप टॉकिंग। तो ये एक प्रिंसिपल ऑफ इफेक्टिव लिसनिंग है, बात नहीं करोगे तो स्पीकर को अच्छे से सुनोगे। फिर दूसरा था प्रिपेयर योरसेल्फ टू लिसन, मतलब कोई डिस्ट्रैक्शंस नहीं चाहिए। स्कूल में आप लोग क्या करते थे, टीचर के ड्राइंग बनाते थे, पेजेस शफल करते थे, ये सारी चीजें अवॉइड करोगे, खुद को प्रिपेयर करोगे। या माइंड में कई बार बहुत अलग-अलग थॉट्स होते हैं ना, जैसे आज लंच में क्या है, आज डिनर में क्या है, क्या मॉम ने कौन सी सब्जी बनाई है, क्या मैं खुद कुछ बना लूँ, ये सारी चीज़ों के थॉट्स रहेंगे, तो ये सबसे बैरियर बन जाएगा, इसलिए ये नहीं करना है। बेसिकली जितना भी ज्ञान है ना, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आएगी। प्रिपेयर योरसेल्फ टू लिसन हो गया। फिर put the speaker at ease, मतलब स्पीकर को अच्छे से बात करने देना है, स्पीकर को समझना है ठीक से, जज नहीं करना है, स्पीकर को पहले रखना है, सेल्फिश नहीं बनना है। ये सारी चीजें लिंक है। आपने आगे की, पहले की सारी चीजें बहुत अच्छे से पढ़ी है तो आगे की चीजें आपको बहुत ईजी लगेगी। चलो, रिमूव डिस्ट्रैक्शन। डिस्ट्रैक्शन मतलब मैंने आपको पहले जो बताया वही सारी चीजें। कौन सी? ड्राइंग नहीं बनाना है, पेपर्स शफल नहीं करने हैं, यही डिस्ट्रैक्शंस हो गए, तो वो सारे डिस्ट्रैक्शंस निकाल देने हैं। या फिर मोबाइल उठा लिया, किसी को रिप्लाई कर लिया, ये सारी चीजें नहीं करनी है। फिर एम्पैथाइज करोगे, एम्पैथी हमने पढ़ा था, सेंसिटिव रहोगे स्पीकर के लिए, आप फील करोगे जो स्पीकर फील करता है, तभी आप अच्छे से लिसनिंग कर पाओगे, इफेक्टिव लिसनिंग कर पाओगे। फिर बी पेशेंट, टीचर ने लंबा पॉज ले लिया, आप लोग क्या करते थे, मस्ती करना स्टार्ट करते थे। पर अगर टीचर ने पॉज भी लिया तो ऐसे नहीं समझना है कि स्पीकर की बात कंप्लीट हो गई, वो बस एक पॉज हो सकता है और तभी फिर इफेक्टिव लिसनिंग करोगे। सारी स्कूल वाली बातें याद करो, आपको ये सारे पॉइंट्स याद रह जाएंगे, आपको मीनिंग भी समझ जाएगा। अवॉइड पर्सनल प्रेजुडिस, मतलब हमारे कुछ पर्सनल हैबिट्स होते हैं ना, हमें इसी टाइप के स्पीकर्स पसंद है। जो स्पीकर्स नॉर्मली बात करते हैं ना, बिना कोई हैंड मूवमेंट्स के या फिर बिना कुछ वॉइस टोन के, वो हमें पसंद नहीं आते। ये सारी पर्सनल हैबिट्स हो सकती है, पर्सनल चॉइस हो सकती है, बट ऐसे नहीं करना है। आपको अगर कुछ सुनना है अच्छे से तो ये सारी चीज़ें अवॉइड करनी है, क्योंकि कई लोगों का बात करने का तरीका ये अलग हो सकता है। लिसन टू द टोन, मतलब।
टोन से भी आप बहुत सारी चीजें समझते हो, जैसे हाई टोन होगा तो वो क्या कन्वे करेगा, एक तो मैसेज बहुत इंपॉर्टेंट है, या जो स्पीकर है वो कुछ एग्रेसिव वे में बात कर रहा है, ये चीजें आप ऑब्जर्व करोगे। और लो टोन होगा तो मे बी जो स्पीकर है वो थोड़ा डिस्टर्ब है, उसका टोन थोड़ा लो है, ये चीजें आप समझोगे तो ये इफेक्टिव लिसनिंग होगा। उसके बाद listen for ideas not just words, in between lines पढ़ना है, सिर्फ वर्ड्स की तरफ ध्यान नहीं देना। लड़कियां ये बात अच्छे से समझ सकती है, वर्ड्स कुछ और हो सकते हैं बट मीनिंग कुछ और हो सकता है। कैसे? कई बार होता है I am fine या वर्ड्स कुछ और हो सकते हैं, क्या मतलब भी वही रहेगा क्या? नहीं, तो बिटवीन द लाइंस पढ़ना है, मतलब listen for ideas not just words. और उसके बाद नॉन वर्बल चीजों को भी ऑब्जर्व करना है। नॉन वर्बल चीजें बहुत बार रिपीट हो गया, फेशियल एक्सप्रेशंस, बॉडी लैंग्वेज। बताओ, चलो जल्दी जल्दी बताओ क्या क्या थे। स्टॉप टॉकिंग, सारा ज्ञान बस याद करो, ये चीजें इतना याद करना जरूरी नहीं है क्योंकि पूरे चैप्टर में ज्ञान बस इसी पॉइंट में है, तो हम बस मीनिंग समझेंगे। पहला था स्टॉप टॉकिंग, उसके बाद था प्रिपेयर योरसेल्फ टू लिसन, फिर था स्पीकर को पहले रखो, फिर था डिस्ट्रैक्शन निकाल दो, एम्पेथाइज करो, पेशेंट रहो, पर्सनल हैबिट सारे अवॉइड करो, टोन की तरफ ध्यान दो, आइडियाज को समझो ना कि बस वर्ड्स को समझो, और नॉन वर्बल चीजों को भी ऑब्जर्व करो। सारा ज्ञान मतलब ये हो गया हमारा प्रिंसिपल्स। फिर पढ़ेंगे बैरियर्स टू इफेक्टिव लिसनिंग। अभी देखो, अभी हमने क्या पढ़ा, पढ़ो प्रिंसिपल्स पढ़े इफेक्टिव लिसनिंग के, पर अगर आप ये सारी चीजें फॉलो करोगे तो भी इफेक्टिव लिसनिंग हो जाएगा क्या? कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे? आएंगे, और वही तो रहेंगे बैरियर्स। तो जो हमारा पहला बैरियर है वो है प्री कंसीव आइडियाज और बायस। वो सारे एग्जाम्पल्स वही है, सारी चीजें लिंक्ड है यहाँ पे, तो आगे की चीजें अब आप जल्दी जल्दी समझोगे। प्री कंसीव आइडियाज मतलब मैम हाँ हमें पता है, वही दादी नानी का एग्जाम्पल जहाँ पे हमारे ऑलरेडी कुछ माइंड में ओपिनियंस होते हैं, कोई आइडियाज होते हैं, फिर हम बायस बन जाते हैं और स्पीकर को फिर अच्छे से सुनते ही नहीं है। जैसे दादी नानी वो सुनते ही नहीं है ना ठीक से, उनके कोई ऑलरेडी प्री कंसीव आइडियाज रहेंगे तो। फिर इंटरप्टिंग, इंटरप्टिंग कौन सा लिसनिंग था ये इंटरप्टिंग वाला? ओवर एंथुसियाज्म लोग वो क्या करते हैं, वो बार बार इंटरप्ट करते हैं, स्पीकर की बात भी खत्म नहीं होगी और इनका क्वेश्चन रेडी हो जाएगा, या फिर यही खुद स्पीकर की बातें कंप्लीट कर देंगे। तो इंटरप्ट करेंगे, इसका मतलब क्या होगा, वो अच्छे से लिसनिंग कर ही नहीं रहे और ये बैरियर बन जाएगा। प्रीवियस एक्सपीरियंसेस के लिए भी आपको एग्जाम्पल कौन सा याद आना चाहिए प्रीवियस एक्सपीरियंसेस के लिए? आपका वो फ्रेंड सर्कल, कोई न्यू फ्रेंड आया और उसने आपको पहले स्माइल ही नहीं किया था, प्रीवियस एक्सपीरियंस बन गया था ये आपके लिए, और इसीलिए आपने फिर अच्छे से लिसनिंग ही नहीं किया, ये बैरियर बन गया।
प्री ऑक्यूपेशन, माइंड में इतनी सारी चीजें हैं कि नई चीजें आप डाल ही नहीं सकते। कौन सी कौन सी चीजें हैं माइंड में? आज लंच में क्या है, आज डिनर में क्या है? मैम और भी बहुत सारी चीजें होती है हमारे माइंड में, आप पूछो मत। फिर इतनी सारी चीजें अगर माइंड में डालोगे तो नई चीजें कहाँ से सीखोगे? मतलब प्री ऑक्यूपेशन। उसके बाद having a close mind. Close mind कभी-कभी हम सुनना ही नहीं चाहते, हम हमारे ही ओपिनियंस रखते हैं, हमें ऑलरेडी ऐसे लगता है मुझे ये सब कुछ पता है, हम सुनते ही नहीं हैं। पर ऐसे नहीं होना चाहिए, हमेशा ओपन माइंड होना चाहिए, ओपन माइंडेड होना चाहिए। उसके बाद bringing in emotions. Emotion, emotions अगर आपने बहुत बाहर ला लिए तो भी आप नहीं सुन पाओगे। जैसे आप बहुत सैड हो, बह-, बहुत एंग्री हो, तो भी फिर आपको स्पीकर कितना भी अच्छे से कुछ एक्सप्लेन क्यों ना कर रहा हो, आपका ध्यान ही नहीं होगा, आप किसी और ही मूड में हो, आपका इमोशनल स्टेबिलिटी ही नहीं है, इमोशंस आपके बहुत आप पे हामी कर रहे हैं। और फिर नॉइज, इतना सारा बैकग्राउंड नॉइज है। आपका वो एग्जाम्पल याद है, मुझे एक किसी का फोन आया था और उसने मुझे क्या कहा था कि आप ये काम करोगे क्या, और मैंने क्या बोला, हाँ मुझे बहुत खुशी होती थी पर अभी मेरे पास बहुत ज़्यादा वर्कलोड है। इसका मतलब कि मैं नहीं कर सकती, पर नॉइज़ की वजह से उन्होंने एक ही सेंटेंस सुना कि हाँ मुझे बहुत खुशी होती थी। इससे क्या हो गया, मिस इंटरप्रेट हो गया, बैरियर बन गया ये, तो नॉइज़। फिर फेकिंग अटेंशन, फेकिंग अटेंशन पता है मैम वो वीडियो आपने दिखाया था जहाँ पे वो बस फेक अटेंशन दे रहा था, I know I understand, but कुछ सुन ही नहीं रहा था, है ना। फिर बिकमिंग इमोशनल, इमोशनल हो जाओगे बहुत तो भी ठीक से नहीं सुन पाओगे। अवॉइड जंपिंग टू कंक्लूजन्स, ये कौन थे? तुरंत सारी चीजें याद होनी चाहिए, अभी बहुत बार रिवाइज कर लिया हमने। कंक्लूजन्स कौन ध्यान देता है, सिर्फ कंक्लूजन की किसको पड़ी रहती है? हाँ मैम पता है, मार्जिनल लिसनर्स। मार्जिनल लिसनर्स जो है उनको बस कंक्लूजन चाहिए होता है, वो बहुत इम्पेशेंट होते हैं और इसीलिए वो भी एक बैरियर बन जाता है। उसके बाद डिस्ट्रैक्शन, डिस्ट्रैक्शन पता है बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन है, मैसेज आ गया, कुछ कॉल आ गया, कोई कुछ बात कर रहा है और हमारा ध्यान कहीं और चला गया, तो ये हो गया डिस्ट्रैक्शन। बताओ चलो कौन से कौन से थे बैरियर्स टू इफेक्टिव लिसनिंग? क्या हम ये स्टोरी वाइज याद करेंगे क्या? जरूरी है क्या? नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने बैरियर्स टू एक्टिव लिसनिंग पढ़ लिए। वो कौन से थे? वो लैंग्वेज वाला, एक्टिव लैंग्वेज। एक्टिव लैंग्वेज कैसे याद रखोगे? लैंग्वेज कैसी होती है? एक्टिव। फिर आपको तुरंत फ्लो मिलना चाहिए। पहला पॉइंट लैंग्वेज हो गया, लैंग्वेज के बाद हमने पार्शियल लिसनिंग किया, फिर हम डिसइंटरेस्टेड हो गए, फिर हमने स्पीकर को जज किया, फिर जज करने के बाद हम निगेटिव हो गए, फिर डिफिडेंस हो गए, फिर स्पीकर ने बोला कि चलो तुम्हारी लैंग्वेज में बात करता हूँ, इसलिए फिर हम वापस ओवर एक्साइटेड हो गए, है ना, इंथुजियाज्म और हमारे जो बिलीफ थे वो हमने वापस ला लिए। फ्लो मिल रहा है। तो वो अगर आपको याद हो गया जो बैरियर्स ऑफ एक्टिव लिसनिंग था, तो इफेक्टिव लिसनिंग के बैरियर्स याद करना जरूरी है क्या? बैरियर्स तो दो ही है, और आपका पैटर्न कैसा है एग्जाम का?
एमसीक्यू पैटर्न है। एक चीज आपको याद हो गई, फिर अगर ऐसा भी आया कि इसमें से कौन से बैरियर्स टू इफेक्टिव लिसनिंग है तो भी आप आसानी से याद कर पाओगे, क्योंकि वो एक्टिव लिसनिंग वाले बैरियर्स देंगे और फिर आपको आसानी से वो समझ में आ जाएगा। तो ऐसा स्मार्ट स्टडी करना है, ठीक है। चलो कौन से कौन से थे एक बार बताओ बस। Preconceived ideas, interrupting, previous experience था कुछ, preoccupation, having a close mind, उसके बाद bringing in emotions, noise, faking attention, becoming emotional, avoid jumping to conclusions और डिस्ट्रैक्शन। फिर ये सारे जो बैरियर्स थे वो हम ओवरकम कर सकते हैं क्या? जो इफेक्टिव लिसनिंग के बैरियर्स हैं, एक्टिव लिसनिंग के बैरियर्स हैं, क्या वो हम ओवरकम कर सकते हैं? हर चीज का सॉल्यूशन होगा। प्रॉब्लम है, दिक्कत है तो उसका वे भी होगा, तो वैसे ही इसका भी वे है। क्या वे है? पहला वे तो आपको क्लूज देने हैं, जैसे आप लोग देते हो, आप लोग बताते हो ना मुझे आपको अच्छा लगा सुनकर, क्या लगा, आप मैसेजेस करते हो, आप लोग क्वेश्चंस पूछते हो, तो क्लूज देना जो आप लोग करते हो। उसके बाद आप कंसंट्रेट करते हो, बहुत अच्छे से सुनते हो। अगर कंसंट्रेट करोगे तो बाकी की चीजें आपको याद नहीं आएगी, डिस्ट्रैक्शंस आपको याद नहीं आएंगे, आप बहुत अच्छे से सुनोगे। उसके बाद इमीडिएट रिस्पॉन्स करना, वो अच्छा होता है या बुरा होता है? इतना भी अच्छा नहीं होता और कंप्लीटली बुरा भी नहीं होता। मतलब क्या मैम? देखो कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, वो हमेशा सुनने के लिए ही सुनते हैं, उनको रिप्लाई करने की ज्यादा जल्दी होती है। एक सेंटेंस सुनेंगे और क्या सोचेंगे, मैं इस पर क्या रिप्लाई करूं, मैं इस पर क्या रिस्पॉन्स दूं, तो ऐसे करेंगे तो ये बैरियर बन जाएगा, इसलिए ये नहीं करना है। टू प्रिपेयर बिफोर हैंड, चलो आपको पता ही नहीं है कि आज किस टॉपिक पे बात होने वाली है, आपको कुछ पता ही नहीं है, आप किसी पर्सन को मिले और उसने कुछ अलग ही बातें करना स्टार्ट किया, आपको कुछ इंटरेस्ट ही नहीं है, आप प्रिपेयर ही नहीं थे, पर पहले से अगर प्रिपेयर रहोगे तो ही अच्छे से सुन पाओगे। तो पहले से सारी चीज़ों के लिए प्रिपेयर रहना, आपका माइंड प्रिपेयर्ड होना चाहिए। उसके बाद be prepared to accept revisions, हो सकता है कई चीज़ें चेंज आ गई तो चेंज, बदलाव को एक्सेप्ट करना है ना। और फिर जो एनवायरनमेंट है वो लिसनिंग के लायक होना चाहिए। जैसे आप जहाँ पे सुन रहे हो वहाँ पे बहुत ज़्यादा आवाज़ है, सुन ही नहीं पा रहे हो, आप बहुत अच्छे लिसनर्स हो, एक्टिव लिसनर्स हो, फुल्ली लिसनिंग करते हो, पर आवाज़ इतनी ज़्यादा है कि आप सुन ही नहीं पा रहे हो। या चलो आप ना बहुत धूप में बैठे हो और धूप में आपसे कोई बात कर रहा है, थोड़ी देर सुन पाओगे पर बाद में इतना पसीना हो जाएगा कि आधे घंटे के बाद आपका ध्यान ही नहीं होगा। तो ऐसे नहीं, जो ऐसी जगह चाहिए जहाँ पे आप सच में एक्टिव लिसनिंग कर पाओगे, जगह अच्छी है, कूल है, कोई गर्मी नहीं हो रही है, बैकग्राउंड कोई नॉइज नहीं है, तो ही वो एक्टिव लिसनिंग होगा, फुल्ली लिसनिंग होगा। ये सारे हमने बैरियर्स पढ़ लिया, बैरियर्स के बाद हमने उसे कैसे ओवरकम करना है वो पढ़ लिया। तो पूरा लिसनिंग का चैप्टर आपका हमने आज रिवाइज कर लिया, सारी चीजें हमने बहुत अच्छे से पढ़ी थी और आज हमने रिवाइज भी कर ली। इसके अलावा अब आपको कुछ भी करना जरूरी नहीं है। एक ही चीज आप करोगे, वो क्या, एमसीक्यूज वो तो सॉल्व करना है ना। एग्जाम पैटर्न क्या है आपका? एमसीक्यूज। तो अभी रिवीजन भी हो गई, तो आप बस अभी नेक्स्ट लेक्चर देखोगे जो एमसीक्यूज का होगा, और एमसीक्यूज होने के बाद आप एकदम कॉन्फिडेंट रहोगे, फिर आपको लिसनिंग स्किल्स में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप फुल्ली कॉन्फिडेंट रहोगे किसी भी एमसीक्यू को सॉल्व करने के लिए। सारी चीजें हमने बहुत अच्छे से क्योंकि रिवाइज कर ली है, तो अभी नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे एमसीक्यूज के। So bye, have a good day, take care.